नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों हम बात करने जा रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन के बारे में। देखिए दोस्तों, ये आपके 50 क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। मैं दोस्तों इसमें चैलेंज भी कर सकता हूं, आप कोई सा भी पेपर देंगे तो इसमें आपके 2 से 3 क्वेश्चन जरूर मिलेगा, क्योंकि मैं इसको देख चुका हूं। ठीक है दोस्तों, तो आइए देखते हैं दोस्तों इसका पहला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, एक भी छूटना नहीं चाहिए, सब आपको देखना है ध्यान से। देखिए दोस्तों पहला क्वेश्चन, देखिए पहला क्वेश्चन है, मनुष्य ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया? तो आपका आंसर हो जाएगा तांबा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, ये कई बार पेपर में आया है, इसे भी याद रखेंगे। किस धातु का प्रयोग किया? तांबा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का भूगोल नामक पुस्तक किसने लिखी? तो आपका आंसर हो जाएगा टॉलमी। ठीक है, भारत का भूगोल नामक पुस्तक किसने लिखी? तो आंसर हो जाएगा टालमी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सुभाष चंद्र बोस का सर्वप्रथम, सुभाष चंद्र बोस को सर्वप्रथम नेताजी ने किसने कहा? ठीक है, सुभाष चंद्र बोस को सर्वप्रथम नेताजी किसने कहा? तो एडोल्फ हिटलर ने कहा। ठीक है, एडोल्फ हिटलर, ये भी पेपर में कई बार आया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, महात्मा गांधी को अधनंगा फकीर किसने कहा था? विंस्टन चर्चिल ने कहा था। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, अर्धनग्न फकीर आता है या अधनंगा फकीर? ठीक है, महात्मा गांधी को किसने कहा? तो विंस्टन चर्चिल, चर्चिल लिखा है यहाँ पे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए दोस्तों, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस आंदोलन के बाद प्रदान की गई थी? तो आपका आंसर हो जाएगा बारदोली सत्याग्रह। ठीक है, बारदोली सत्याग्रह के बाद। आइए दोस्तों कुछ और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ से, यहाँ से छठा क्वेश्चन देख लीजिए दोस्तों। देख, जय हिंद का नारा किसने दिया? तो जय हिंद का नारा किसने दिया था? जय हिंद का सुभाष चंद्र बोस ने। ये भी कई बार पेपर में है, आपको याद भी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत को तलवार के बल पर विजित किया गया है और तलवार के बल पर ही बल बल ही इसकी रक्षा की जाएगी, यह कथन है। किसका कथन है? तो लॉर्ड एल्गिन का। ठीक है, लॉर्ड एल्गिन का। ठीक है, इसे भी याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आठवां देख लीजिए, जनवरी अठारह सौ उन्यासी में ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया को किस उपाधि से सम्मानित करने के लिए दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया? ठीक है, तो किस लिए? तो कैसर हिंद। ठीक है, कैसर हिंद। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चौदहवीं लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? चौदहवीं लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? तो सोमनाथ चटर्जी। ठीक है, कौन थे? सोमनाथ चटर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से देख लीजिए आपका, सरिस्का में बाघों के विलुप्त होने की घटना की जांच हेतु केंद्र सरकार ने किसकी अध्यक्षता में कार्यकाल बनाया? ठीक है, कार्यदल बनाया। ठीक है, किसकी अध्यक्षता में कार्यदल बनाया? तो सुनीता नारायण। आपका आंसर हो जाएगा सुनीता नारायण। ठीक है, इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पहली लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? ठीक है, पहली लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? गणेश वासुदेव मालंकर, जीवी मालंकर जिसे कहते हैं, आपका आंसर हो जाएगा। और एम अनंत स्वयं आयंगर। ठीक है, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देख लीजिए, प्रथम लोकसभा का गठन कब हुआ था? ठीक है, प्रथम लोकसभा का गठन कब हुआ था? तो 6 मई उन्नीस सौ बावन ईस्वी। ठीक है दोस्तों, अब पहली लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? तो गणेश वासुदेव मालंकर, जीवी मालंकर, इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों तेरहवा, विदे, विदेशों के लिए भारतीय राजदूतों की नियुक्ति कौन करता है? विदेशों के लिए भारतीय राजदूतों की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति, ठीक है, कौन करता है? राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देख लीजिए यहाँ से, चौदहवां क्वेश्चन दोस्तों देख लीजिए यहाँ से, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत दी गई है? तो अनुच्छेद बहत्तर। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार पेपर में आया है। किसके तहत दी गई है? तो अनुच्छेद बहत्तर के तहत राष्ट्रपति क्षमादान की शक्ति दी गई। राष्ट्रपति कोई किसी के लिए क्षमा कर सकता है, ठीक है, कोई अपराध के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पंद्रहवा, झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कौन थे? तो जेबी कृपलानी। जेबी कृपलानी क्या थे? झंडा समिति के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, संविधान निर्माण की प्रक्रिया में कुल कितना समय लगा था? मैं पिछले वीडियो में भी इसे बताया हूँ, इसमें भी देख लीजिए, दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है, दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संविधान सभा का गठन कब किया गया? ठीक है, तो जुलाई 1946 कैबिनेट मिशन के तहत, ठीक है, इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभ्रक के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो प्रथम, ठीक है, लेकिन प्रथम इस टाइम अभी वर्तमान में दोस्तों चीन का है, ठीक है, ये चीन याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देख लीजिए यहाँ से आप उन्नीसवां क्वेश्चन देख लीजिए, देश में सर्वाधिक सोना किस राज्य से प्राप्त होता है? तो आपका आंसर हो जाएगा कर्नाटक। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सर्वाधिक सोना कहाँ प्राप्त होता है? कर्नाटक। नेक्स्ट देखिए ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, आधुनिक ओलंपिक खेल प्रतियोगिता का प्रारंभ कब हुआ? तो अठारह सौ छियानवे ईस्वी में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय ओलंपिक परिषद की स्थापना कब की गई? तो 1924 ईस्वी में, याद रखेंगे, कब की गई? 1924 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, ओलंपिक मशाल जलाने की प्रथा कब से शुरू हुई? तो आपका आंसर हो जाएगा 1928 ईस्वी, एम्स्टर्डम ओलंपिक, ठीक है, किसके थी में? एम्स्टर्डम ओलंपिक, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, ओलंपिक खेलों का टीवी पर विस्तृत प्रसारण कब शुरू हुआ? तो 1960 ईस्वी से। कब हुआ टीवी पर विस्तृत प्रसारण? तो 1960 ईस्वी में, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ से आपका, यहाँ से राष्ट्रमंडल खेलों की शुरुआत कब कब से हुई? ठीक है, तो आपका आंसर हो जाएगा 1923 से। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार पेपर में आया, राष्ट्रमंडल खेलों की शुरुआत कब से हुई? तो 1923 से, 1930 से। नेक्स्ट देखिए, भारत ने भारत ने पहली बार कब राष्ट्रमंडल खेलों में भाग लिया? तो 1934 ईस्वी, दूसरे राष्ट्रमंडल खेल। पहला राष्ट्रमंडल खेल कब से स्टार्ट हुआ? 1930 में। भारत ने कब से लिया? 1934, यानी कि चार साल में एक राष्ट्रमंडल गेम होता है, तो यानी कि 1934 दूसरे राष्ट्रमंडल खेल से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एशियाई खेल का प्रारंभ कब वो कहाँ हुआ? ठीक है, तो 4 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी को नई दिल्ली में। कहाँ हुआ था? 4 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को ईस्वी को नई दिल्ली में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, क्रिकेट खेल का जन्मदाता कौन से देश को माना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंग्लैंड, ठीक है, ये कई बार पेपर में आया, इसे भी याद रखें। किससे माना जाता है? इंग्लैंड को।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फुटबॉल खेल का जन्म कहाँ हुआ? ठीक है, फुटबॉल खेल का जन्म कहाँ हुआ? तो ये भी आपका हो जाएगा इंग्लैंड, आंसर हो जाएगा इंग्लैंड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से देख लीजिए आप, यहाँ से देख लीजिए, वॉलीबॉल का जन्म किस देश में माना जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है, ठीक है, वॉलीबॉल का जन्म किस देश में माना जाता है? संयुक्त राज्य अमेरिका, याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, आधुनिक गोल्फ की सर्वप्रथम शुरुआत कहाँ हुई थी? तो स्कॉटलैंड में, इसे भी याद रखेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिए, अमेरिका का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? कई बार आया है पेपर में, बार बार रिपीटेड करता है, ठीक है। तो बेसबॉल है, बेसबॉल, ठीक है, अमेरिका का राष्ट्रीय खेल बेसबॉल। नेक्स्ट देखिए, सांड युद्ध कौन से देश का राष्ट्रीय खेल है? तो स्पेन का, सांड से युद्ध होता है वहाँ पे स्पेन में, ठीक है, वहाँ का राष्ट्रीय खेल है। नेक्स्ट देखिए, चीन का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? Most important question, table tennis है, टेबल टेनिस चीन का है और बेसबॉल अमेरिका का है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देख लीजिए, यहाँ से आप यहाँ से देख लीजिए थर्टी फोर नंबर से, क्रिकेट कौन से देश का राष्ट्रीय खेल है? तो इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का। कौन कौन से देश का राष्ट्रीय खेल है क्रिकेट? इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, भूटान का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो आपका आंसर हो जाएगा तीरंदाजी। भूटान का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तीरंदाजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए दोस्तों, बैडमिंटन कौन से देश का राष्ट्रीय खेल है? तो मलेशिया का। बैडमिंटन कहाँ का है? मलेशिया का। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भी कई बार पेपर में आपका है, पाकिस्तान का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो हॉकी, ठीक है। पाकिस्तान का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो हॉकी। और भारत का कौन सा है? हॉकी, ठीक है, दोनों देश के याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए, घुड़सवारी खेल के मैदान का को क्या कहा जाता है? घुड़सवारी खेल के मैदान को क्या कहा जाता है? तो एरिना कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एरिना। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से देख लीजिए आप, यहाँ देखिए, साइकिलिंग के मैदान मैदान को क्या कहा जाता है? साइकिलिंग के मैदान को क्या कहा जाता है? तो बेलोड्रम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बेलोड्रम, ठीक है। Next question, most important question, Borlaug पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो कृषि क्षेत्र में दिया जाता है, पिछले Video में मैं आपको बताया था, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए, व्यास सम्मान का संबंध किस क्षेत्र से है? व्यास सम्मान का संबंध किस क्षेत्र से है? साहित्य के क्षेत्र से। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, इसे याद रखेंगे। व्यास पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो साहित्य क्षेत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नोबेल पुरस्कार किन क्षेत्रों में दिया जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, इसे याद रखेंगे। किस क्षेत्रों में? छह क्षेत्रों में दिया जाता है। किस क्षेत्र में? चिकित्सा में दिया जाता है, साहित्य में दिया जाता है, शांति में दिया जाता है, रसायन में, भौतिकी में, भौतिकी में उन्नीस सौ एक से स्टार्ट हुआ और अर्थशास्त्र में उन्नीस सौ उनहत्तर से स्टार्ट हुआ, ठीक है, ठीक है, छह क्षेत्रों में दिया जाता है, इसे याद रखेंगे। कभी कभी पूछ देता है कितने क्षेत्रों में दिया जाता है, तो छह क्षेत्रों में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नोबेल पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार किसकी याद में दिया जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है भी, वैज्ञानिक अल्फ्रेड बर्नहार्ड नोबेल, ठीक है, अल्फ्रेड के, ठीक है, वैज्ञानिक अल्फ्रेड बर्नहार्ड नोबेल के नाम से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों और देख लीजिए जो आपका है बचा क्वेश्चन, यहाँ से देख लीजिए दोस्तों, हाँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। फिल्म जगत में दिया जाने वाला दिया जाने वाला सबसे प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार कौन सा है? तो ऑस्कर अवार्ड दिया जाता है फिल्म क्षेत्र में सबसे प्रतिष्ठित ऑस्कर अवार्ड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, विश्व में पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार कौन सा है? लगभग बीसों बार आ चुका होगा पेपर में ये आपका पुल पुलजितकर पुरस्कार, ठीक है, पुलित्जकर पुरस्कार, ठीक है, इसे भी याद रखेंगे, कई बार पेपर में आया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय पुरस्कार कौन सा है? ये पेपर में कई बार आया, आपको पता भी होगा कौन सा है, भारत रत्न, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एशिया का नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एशिया का नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है? रमन मैग्सेसे पुरस्कार को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? तो रमन मैग्सेसे पुरस्कार को। कुछ और क्वेश्चन दोस्तों दोस्तों हैं, इसे भी आप देख लीजिए दोस्तों, यहाँ से यहाँ से देख लीजिए। भारत में वीरता के लिए सैनिकों को दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, परमवीर चक्र, ठीक है। सैनिकों को वीरता के लिए सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा? परमवीर चक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी शांति अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार कब शुरू किया गया? ठीक है, गांधी शांति अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार कब शुरू किया गया? तो उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में, ठीक है। एक और लास्ट और देख लीजिए, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देश में कलिंग पुरस्कार कब शुरू किया गया? ठीक है, देश में कलिंग पुरस्कार कब शुरू किया गया था? तो उन्नीस सौ बावन में, ठीक है, उन्नीस सौ बावन में, ठीक है दोस्तों। दोस्तों आप और भी मेरा वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो को Playlist में चले जाइए, आप देख लीजिए, वहाँ पे मैं बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो जितना भी होगा आपके एग्जाम से रिलेटेड मैं डाला हूँ, आप उसे देख सकते हैं। दोस्तों अगर जो आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और दोस्तों चैनल अभी तक आपने SUBSCRIBE नहीं किया है नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को भी SUBSCRIBE कर लीजिए, ठीक है दोस्तों। चैनल को SUBSCRIBE करते वक्त दोस्तों बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा। बेल आइकन को क्लिक करने से क्या होगा दोस्तों, आपको प्रॉपर Notification मिलेगी। मैं जो भी अगला Video डालूंगा चैनल SUBSCRIBE किए रहेंगे तभी आपको Notification मिलेगी, और बेल आइकन को भी दोस्तों क्लिक कर लीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले Video में, तब तक के लिए धन्यवाद।